Good morning dear student today is our Hindi class आज हम पढ़ेंगे लेसन फाइव लिंग हिंदी व्याकरण की किताब से। पेज नंबर सेवनटीन लिंग चैप्टर का नाम है लिंग। लिंग क्या होता है बच्चों? लिंग क्या होता है? लिंग लिंग का मतलब शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष या स्त्री होने का पता चले, उसे क्या कहते हैं हम? लिंग कहते हैं। जिस शब्द के जिस रूप से हमें उसके वो पुरुष है या स्त्री है, उसका पता चले, उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? लिंग कहते हैं। लिंग के दो भेद होते हैं, जैसे पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। ठीक इसी प्रकार आपकी बुक के अंदर जो दिया हुआ है, देखिए इसको, लड़का पढ़ रहा है, लड़की पढ़ रही है। तो आज हमने पढ़ा लिंग, आज हम पढ़ेंगे लिंग। तो लिंग लिंग से जिस शब्दों से स्त्री जाति या पुरुष जाति होने का पता चले तो उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? लिंग कहते हैं। तो लिंग कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। कितने प्रकार के? दो प्रकार के। एक होता है पुल्लिंग, दूसरा होता है स्त्रीलिंग। पुल्लिंग जो शब्द पुरुष जाति का बोध कराते हैं उन्हें हम पुल्लिंग कहते हैं। जैसे गायक, अध्यापक, मोर, कुत्ता, चिकित्सक, मामा, चाचा आदि। तो ठीक इसी प्रकार स्त्रीलिंग जो शब्द स्त्री जाति का बोध कराते हो उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे गाय, नर्स, गायिका, अध्यापिका, बुढ़िया, माता, बहन, चाची, मामी, नानी, दादी आदि। तो आज हमने पढ़ा लिंग। शब्द के जिस रूप से उसके पुरुष या स्त्री जाति होने का पता चले उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? लिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? लिंग कहते हैं। लिंग दो प्रकार के होते हैं, एक है पुल्लिंग, दूसरा है स्त्रीलिंग। जिससे हमें पुरुष जाति का बोध हो वह है पुल्लिंग, और जिससे स्त्री जाति का बोध हो वह होता है स्त्रीलिंग। तो याद रखिए सभी शब्दों का कोई ना कोई लिंग अवश्य होता है, वे या तो पुल्लिंग होते हैं या फिर स्त्रीलिंग। तो इसी प्रकार इसी प्रकार और भी आपके बुक में जैसे शब्द दिए हुए हैं, जैसे पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, दादा, दादी, नाना, नानी, ताऊ। ताऊ पुल्लिंग है तो इसका स्त्रीलिंग क्या बन जाएगा? ताई। शिष्य पुल्लिंग है तो स्त्रीलिंग बनेगा शिष्या। जेठ, जेठानी। श्रीमान पुल्लिंग शब्द है तो श्रीमती क्या होगा इसका? स्त्रीलिंग शब्द बन जाएगा। रीछ, ये पुल्लिंग शब्द है तो रीछनी क्या हो जाएगा? स्त्रीलिंग शब्द। कुत्ता पुल्लिंग है तो उसका स्त्रीलिंग बनेगा कुतिया। तो इसमें आपको बताया है कि जिस जिस रूप से शब्द के जिस रूप से हमें स्त्री जाति या पुरुष जाति का बोध हो वह लिंग कहलाता है। लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। तो इसी प्रकार जो हमेशा बुक के अंदर जैसे दिए हुए, मैंने आपको ऐसे लिख के बताया है, अब बुक के अंदर भी आपको अच्छे से दिया हुआ है, वो भी आप पढ़ सकते हो, उसको समझ सकते हो। तो इसमें बुक के अनुसार और भी वर्ड दिए हुए, जैसे निर्जीव भी दिया हुआ इसमें और निर्जीव वस्तुएं दी हुई है और सजीव भी दी हुई है। पुल्लिंग दिया हुआ है, स्त्रीलिंग, जो बाकी तो मैंने आपको पढ़ के बता ही दिया है। जैसे ई की मात्रा लगाकर पुल्लिंग से स्त्रीलिंग बनाए जाने वाले शब्द भी दिए हुए बुक के अंदर आपके, मोटा, मोटी, बड़ा, बड़ी, ऊंचा, ऊंची, सबके पीछे ई की मात्रा लगी है, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग बने। कड़वा, कड़वी, यहाँ पे एग्जाम्पल्स और भी आपको दिए हुए जो आप उसको देख सकते हैं अच्छे से। जो सदा पुल्लिंग ही रहते हैं वह कौन से होते हैं? दिनों के नाम हो, महीनों के नाम, देश के नाम, प्रदेश, पर्वत, सागर, ग्रहों के नाम आदि। ये हमेशा पुल्लिंग ही रहते हैं। और सदैव स्त्रीलिंग रहने वाले शब्द जैसे नदियों के नाम, नहर, तिथि, ऋतु, भाषा और बोलियों के नाम। सदा पुल्लिंग रहने वाले शब्द कौन से हैं? दिन, महीने, देश, पर्वत, प्रदेश, सागर, ग्रहों के नाम। और सदा स्त्रीलिंग रहने वाले शब्द नदी, नहर, तिथि, ऋतु, भाषा और बोलियों के नाम। ठीक इसी प्रकार आगे के क्रम में मक्खी, बतख, चील, मकड़ी, तितली आदि स्त्रीलिंग शब्दों को पुल्लिंग बनाने के लिए इनके आगे नर शब्द लिख देते हैं, जैसे नर मक्खी, नर चील आदि। तो इसमें आज अपना टॉपिक था लिंग, तो हमने पढ़ा आज लिंग। तो इसमें आपको क्या समझ में आया कि लिंग किसे कहते हैं, कि लिंग शब्दों के शब्द के जिस रूप से हमें स्त्री जाति या पुरुष जाति का पता चले उसे हम क्या कहते हैं बच्चों, लिंग कहते हैं। लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। स्त्रीलिंग जिसमें स्त्री जाति का बोध हो, पुल्लिंग जिसमें पुरुष जाति का बोध हो। तो ठीक इसी प्रकार इस चैप्टर को रीड करना आपको अच्छे से और इसको समझना है, और आपको कोई भी डाउट हो तो मुझे पूछना है। धन्यवाद।